ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति।
मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं, उसी विशेष श्रृंखला में आज बात करते हैं हीरा रत्न से होने वाली हानि की। ज्योतिष शास्त्र में लगभग 200 रत्नों की चर्चा की जाती है, परंतु इनमें से नौ महारत्न और पचासी उपरत्न ही जाने व पहचाने जाते हैं तथा प्राप्त हैं। आज हम अपने वीडियो में शुक्र ग्रह के महारत्न हीरे से होने वाली हानि की चर्चा करेंगे। हीरे को सबसे तीक्ष्ण और मूल्यवान महारत्न माना जाता है। हीरे का प्रतिनिधि ग्रह शुक्र है, जो ऐश्वर्य, विलासिता, सुख भोग, वाहन सुख, राज सुख, स्त्री सुख व इंद्रिय सुख प्रदान करता है। जिस किसी जातक की कुंडली में शुक्र की पोजीशन स्ट्रांग होती है, उन्हें ये सब सुख प्राप्त होते हैं, किंतु विपरीत व नकारात्मक शुक्र की दशा में ठीक इनके विपरीत स्थितियां उत्पन्न होती हैं। यदि किसी जातक की कुंडली में शुक्र की दशा खराब है तो या वह शुक्र से पीड़ित है तो जातक जीवन भर कष्ट भोगता है। यदि शुक्र खराब दशा में है तो शुक्र का पावर बढ़ाने से उसकी खराब स्थिति और खराब होगी, यानी नीच, अस्त, शत्रु गृही अथवा कुंडली के छठे, आठवें या बारहवें भाव में बैठे शुक्र का पावर बढ़ाने की भूल नहीं करनी चाहिए। अगर इन स्थितियों में जातक भूलवश हीरा धारण करने कर ले तो हीरा विनाशकारी परिणाम देने लगता है। यदि शुक्र सप्तमेश, अष्टमेश या द्वितीयेश होकर किसी मारक स्थान पर बैठ गया है तो हीरा शुक्र की मारकता को कई गुना बढ़ा देता है। इन अवस्थाओं में अगर जातक को कोई हीरा धारण करा दे तो जातक की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। गलत संगति और शौक उसके साथ साथ उसके कुटुंब का विनाश भी कर देते हैं। मेष, कर्क, वृश्चिक, धनु और मीन राशि के जातकों को हीरे से दूर रहना चाहिए। वृख लग्न के जातक बिना किसी परामर्श के भी हीरा पहन सकते हैं, क्योंकि वृख राशि का मालिक शुक्र है। मिथुन, सिंह, कन्या, तुला और मकर राशि के जातकों को ज्योतिषीय सलाह लेकर ही हीरा धारण करना चाहिए। हीरा बहुत ही तीक्ष्ण रत्न है और यह धारण करने के 24 घंटे के अंदर अपना प्रभाव दिखा देता है। हीरा रत्न धारण करने के कुछ समय बाद अगर उल्टी आना, सर घूमना, घबराहट या बेचैनी मालूम पड़े या कोई चोट लग जाए या अनजाना भय सताने लगे तो हीरा रत्न उतारकर शहद में डुबोकर रख देना चाहिए और फिर कभी भी हीरा धारण नहीं करना चाहिए। हीरे को छोड़कर बाकी सभी रत्नों को धारण करने का कुछ समय निश्चित होता है, परंतु अगर हीरा सूट कर रहा है तो उसको आप आजीवन धारण कर सकते हैं। इसका प्रभाव न तो कभी कम होता है और न नष्ट होता है। मित्रों।
हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।